Miscellaneous exercise question number seven. यहाँ पे देखिए क्या दिया है, log x की पावर log x, इसको डिफरेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू x। तो हम क्या करें, पहले इसको y से इक्वेट करो, अब इसके दोनों तरफ log ले लो, तो ये क्या हो जाएगा, log y is equal to log of log x power log x, इस तरीके से ये हो जाएगा। अब क्या होगा, ये log x यहाँ मल्टीप्लाई में आ जाएगा, इसको आप यहाँ लिख लो log x, ठीक है। अब हमें क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है इसको विथ रिस्पेक्ट टू x। यहाँ log y का डिफ्रेंशिएशन होगा, यहाँ प्रोडक्ट रूल लग जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन होगा तो simply one by y d y by d x हो जाएगा ये। इधर आएंगे तो यहाँ प्रोडक्ट रूल लगाएंगे तो हम इसे लिख सकते हैं log x d by d x of log of log x plus log of log x then d by dx of log x, इस तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ क्या होगा, यहाँ पे इसका डिफ्रेंशिएशन होगा log x into log of log x का होगा वन बाय log x, फिर इसके बाद d by d x of फिर से होगा log x का, ठीक है। तो यहाँ log x से log x cancel हो जाएगा। इस तरफ देखिए क्या होगा, log of log x as it is है, log x का हो गया वन बाय एक्स, तो यहाँ हो गया वन बाय एक्स। तो अब यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं, यहाँ पे log x का डिफ्रेंशिएशन होगा, ये तो कैंसिल हो गया, केवल ये बच्चा इसका होगा वन बाय एक्स, तो यहाँ लिख दो वन बाय एक्स प्लस इसको आप लिख सकते हैं log of log x divided by x, और आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि वन बाय एक्स को हम बाहर निकाल लें और ये हो जाएगा one plus log of log x, इस तरीके से, ठीक है। अब क्या है, ये जो है ये है one by y d y by d x, तो हमें चाहिए d y by d x, तो उसके लिए आप y को इसमें मल्टीप्लाई कर दो और y की वैल्यू ये है, तो हम क्या लिख सकते हैं, log x की power log x divided by x और यहाँ ब्रैकेट में one plus log of log x। तो ये है फाइनल आंसर।